हेलो एवरीवन, ये वीडियो के मैप का तीसरा पार्ट है। पहले वाले में हमने सीखा टू वेरिएबल और थ्री वेरिएबल के मैप्स के बारे में, दूसरी में हमने सीखा वेरिएबल एंटर्ड के मैप्स के बारे में। इसमें हम सीखेंगे इम्प्लीकेंट्स। इम्प्लीकेंट्स तीन तरह के होते हैं, उन तीनों के बारे में और डोंट केयर कंडीशन के बारे में। चौथा जो पार्ट होगा उसमें हम तीनों, इन तीनों टॉपिक्स पे हम लोग क्वेश्चंस करेंगे, वो फुली क्वेश्चन वाला पार्ट होगा। इसमें हम लोग ये थोड़ा वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, इम्प्लीकेंट्स का पूरा कवर कर लेंगे इसमें हम, ठीक है। इम्प्लीकेंट्स होते क्या हैं? Each min term in SOP expression is known as implicant. जितने भी मिन टर्म्स हैं एसओपी एक्सप्रेशन में, पीओएस एक्सप्रेशन वाले मिन टर्म्स जो मैक्स टर्म्स होते हैं वो इम्प्लीकेंट्स नहीं होते हैं। एसओपी एक्सप्रेशन में जो मिन टर्म्स होते हैं वो ही इम्प्लीकेंट्स होते हैं, ठीक है। प्राइम इम्प्लीकेंट्स क्या होते हैं? Prime implicant is a product term, SOP product term ही होता है, which is obtained by combining maximum possible cells in a K map, ठीक है। जैसे ये के मैप बना हुआ है, इसमें जो मैक्सिमम पॉसिबल, जैसे ग्रुप या तो सिंगल भी हो सकता है, पेयर भी हो सकता है और क्वाड भी हो सकता है। जो भी बिगेस्ट पॉसिबल ग्रुप होगा वो ही प्राइम इम्प्लीकेंट होगा, ठीक है। इम्प्लीकेंट्स तो बहुत सारे होते हैं, प्राइम इम्प्लीकेंट कौन से होंगे? जो बिगेस्ट पॉसिबल होंगे। अगर ये पेयर बन रहा है ना, तो ये पेयर का जो नाम होगा वही प्राइम, वो ही प्राइम इम्प्लीकेंट होगा, ठीक है। देखते हैं, लेकिन इम्प्लीकेंट क्या होगा? ये भी हो सकता है सिंगल, ये भी सिंगल हो सकता है, ये भी सिंगल होता है। प्राइम इम्प्लीकेंट में ये ग्रुप में ही आना चाहिए क्योंकि यही बिगेस्ट पॉसिबल ग्रुप है इसके लिए, ठीक है। तो इम्प्लीकेंट्स के नाम क्या क्या है? एक तो ये one, A bar, B bar, C, और ये वाला वन, ए बार और बी सी प्लस ये वाला one, A B C bar. ये इम्प्लीकेंट्स होते हैं। लेकिन प्राइम इम्प्लीकेंट क्या होगा ये हम ग्रुपिंग करेंगे उसके बाद निकालेंगे। ग्रुपिंग करा तो उस ग्रुप का क्या नाम हुआ? ए बार और बी तो दोनों यूज हो रहा है, सी प्लस ये वाला तो सिंगल रहेगा क्योंकि इसका तो है नहीं एडजसेंट कोई भी, इसका क्या होगा? ए बी सी बार, ठीक है, प्लस नहीं कॉमा। ये जो है ये इम्प्लीकेंट है और इसी को प्राइम इम्प्लीकेंट कह रहे हैं, पर ये दोनों इम्प्लीकेंट्स हैं और ये प्राइम इम्प्लीकेंट है क्योंकि ग्रुप बन रहा है और बिगेस्ट पॉसिबल ग्रुप यही है, ठीक है। क्वेश्चन देखते हैं। इस क्वेश्चन में हमें क्या निकालना है? इन तीनों के नंबर ऑफ प्राइम इम्प्लीकेंट्स बताने हैं, या फिर क्या हो नंबर ऑफ ग्रुप्स, ठीक है। इसमें क्या है, एक तो ग्रुपिंग ऐसे हो जाएगी, है ना, एक ग्रुपिंग ऐसे हो जाएगी। कितने नंबर ऑफ प्राइम इम्प्लीकेंट्स हैं? टू।
इसमें तो क्वाड बनना है सीधे सीधे। कितने नंबर ऑफ प्राइम इम्प्लीकेंट्स हैं? वन। इसमें क्या होगा, ग्रुपिंग होगी नहीं, ये तो एक्सॉर एक्सनॉर की तरह है, अभी पढ़ा था हम लोगों ने। इसमें कितने प्राइम इम्प्लीकेंट्स हैं? फोर। ये जो वन वाला ये भी प्राइम इम्प्लीकेंट है, जैसे यहाँ पे ये जो वन था ये प्राइम, प्राइम इम्प्लीकेंट का काम कर रहा था ना, वैसे ही, क्योंकि बिगेस्ट पॉसिबल यही ग्रुप है, इसमें ग्रुपिंग हो ही नहीं रही है। समझ में आ गया? ग्रुप मतलब ये नहीं कि टू या थ्री ही लेंगे, ग्रुप मतलब वन भी ले सकते हैं। ठीक है, आगे देखते हैं। ये दो तरह के प्राइम इम्प्लीकेंट यहाँ पे सिखाए हैं, एक होता है एसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट, एक होता है सिलेक्टिव प्राइम इम्प्लीकेंट। ठीक है, एसेंशियल क्या होता है? It is prime implicant which is the necessary term in the minimized expression and there is no alternative way of grouping. ठीक है, ऐसे प्राइम इम्प्लीकेंट जिनका खाली एक ही वे होता है ग्रुपिंग करने का और किसी और तरीके से वो ग्रुपिंग नहीं कर सकते हैं, वो होते हैं एसेंशियल प्राइम इम्प्लीकेंट। वो हमें चाहिए ही चाहिए, अगर वो नहीं होगा तो हमारा एक्सप्रेशन अधूरा होगा। ठीक है, सिलेक्टिव प्राइम इम्प्लीकेंट्स क्या होते हैं? जिनके एक से ज़्यादा वे होते हैं ग्रुपिंग करने के। या तो हम इस तरह ग्रुप कर लें या हम इस तरह ग्रुप कर लें, ये दो तरीके हो जाते हैं। तो वो जो होते हैं सिलेक्टिव होते हैं, हमें इनमें से चूज करना पड़ेगा, किसी एक को तो लेना ही पड़ेगा। ऐसा नहीं कि हम कि-, दोनों को ही नहीं लेंगे तो चल जाएगा कि ये सारे जो वंस होंगे वो किसी और में ग्रुप हो रहे होंगे, ऐसा नहीं। इन दोनों में से किसी एक को तो हमें लेना ही पड़ेगा, चूज करना पड़ेगा। लेकिन more than one way of grouping है हमारे पास। जहाँ पे भी हमारे पास जिस भी के मैप में सेलेक्टिव प्राइम इम्प्लीकेंट्स होते हैं वहां पे कम से कम दो मिनिमाइज सॉल्यूशन होते ही हैं। एक बार ये वाला ग्रुप ले लो, ये वाला छोड़ दो तो एक सॉल्यूशन, एक बार ये वाला छोड़ के ये वाला ग्रुप ले लो तो दूसरा सॉल्यूशन, दो मिनिमाइज सॉल्यूशन होते ही होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। देखिए ये जो क्वेश्चन है इसका पहले हम के मैप बनाते हैं, फिर देखेंगे क्या क्या इसमें ग्रुपिंग हो रही है, क्या प्राइम इम्प्लीकेंट है, कौन सा सिलेक्टिव प्राइम इम्प्लीकेंट है। ठीक है, कौन, कौन सा कितने वेरिएबल वाला है, थ्री वेरिएबल वाला है, क्योंकि मैक्सिमम यहाँ पे सिक्स आ रहा है ना, इसलिए नाइन वगैरह आता तो फिर फोर वेरिएबल होता। ठीक है, बना लेते हैं। पहले हम लेबलिंग करेंगे, A B C zero one zero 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 one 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 zero. ठीक है, two three zero one two three four five six four five six seven, seven है नहीं है, ये सारे हो गए। ठीक है, अब ग्रुपिंग कैसे कर सकते हैं? ये ग्रुप दिख रहा है हमको, ठीक है, ये ग्रुप दिख रहा है हमको, हाँ, ये ग्रुप दिख रहा है हमको, ठीक है, लेकिन हमें तो ये वाला ग्रुप भी दिख रहा है, ये वाला और ये वाला, ये भी तो बन सकता था, यहीं पे बना लें। हाँ, यहाँ पे तो बनाने की जरूरत है नहीं हमें, क्योंकि ये वन भी ऑक्यूपाइड है, ये वन भी ऑक्यूपाइड है, बना के करेंगे क्या, लेकिन हम बना के देखते हैं दूसरी जगह। ठीक है, ये है, एक ही वाला बन गया, एक ही वाला बन गया और एक हमने ये वाला बना दिया। ठीक है, अब क्या है, या तो हम ये वाला लें या फिर हम ये वाला लें, हमें सेलेक्ट करना पड़ रहा है ना। अगर हम दोनों को ही छोड़ देंगे तो ये वाला वन तो ग्रुप ही नहीं हुआ ना, तो हमें कोई एक तो लेना ही पड़ेगा। यही होता है सेलेक्टिव प्राइम इम्प्लीकेंट। लेकिन ये वाला जो प्राइम इम्प्लीकेंट है ये तो दोनों में है, ये तो एसेंशियल चाहिए ही चाहिए ना अपना एक्सप्रेशन बनाने के लिए, ये तो हमें चाहिए ही चाहिए। ये वाला है, ये वाला है, ये तो दोनों में ही कॉमन है, पर इसमें सेलेक्ट कर पा रहे हैं इस वाले प्राइम इम्प्लीकेंट में कि ये वाला लें कि ये वाला लें, तो ये सेलेक्टिव कहलाता है और ये वाला जो प्राइम इम्प्लीकेंट है वो एसेंशियल कहलाता है। अब कैसे हमारे दो मिनिमाइज सोल्यूशन है, एक बार इसका लिख के देख लो, एक बार इसका लिख के देख लो, दोनों ही अलग अलग होंगे, तो इससे हमें पता चल रहा है कि हमारे दो मिनिमाइज सोल्यूशन निकलते हैं जहां पे सेलेक्टिव प्राइम इम्प्लीकेंट होता है। ठीक है, इसका क्या आंसर आएगा, इसका नाम क्या है, A bar B plus A B bar plus B C bar, इसका। ठीक है, इसका आंसर क्या होगा, वो पहले के दोनों same, A bar B plus A B bar, और इसका क्या आंसर होगा, ए सी बार। ठीक है, तो दो मिनिमाइज सॉल्यूशन हो गए ना। यहाँ पे लिख देते हैं, जब भी हमारे पास एस पी आई आएगा, सेलेक्टिव प्राइम इम्प्लीकेंट आएगा, तब हमारे पास दो मिनिमाइज सॉल्यूशन होंगे ही होंगे। ठीक है, और अगर केमैप हमारा यूनिक है, मतलब हम दो केमैप नहीं बना पा रहे हैं, तो फिर उसमें खाली ईपीआईज होंगे। ठीक है, यार ये तो यूनिक नहीं था ना, एक ही एसओपी से हमने दो केमैप बना लिए, ये यूनिकनेस खत्म हो गई। अगर यूनिक होता तो हम खाली बोलते कि ईपीआईज हैं खाली उसमें, लेकिन इसमें एसपीआई था, हम सेलेक्ट कर पाए, हम लोग ने दो मिनिमाइज सोल्यूशन निकाल लिए। ठीक है, आगे देखते हैं। ये होता है तीसरे तरह का प्राइम इम्प्लीकेंट, रिडंडेंट, जिसकी हमें जरूरत ही नहीं है, जिसको हम हटा सकते हैं। ठीक है, जिसमें हमें सेलेक्ट नहीं करना है, जिसको हमें चाहिए ही चाहिए नहीं, जो फालतू में है, हमने फालतू की ग्रुपिंग कर दी है। ठीक है, the prime implicant whose each one is covered at least by one EPI, जिसका हर एक वन किसी न किसी और ग्रुपिंग में है, उसको ग्रुप करने की जरूरत क्या है, है ना। जैसे ये वाला क्वेश्चन है, इसमें ये ग्रुपिंग कर देंगे और ये वाली ग्रुपिंग कर देंगे, तो ये वाला वन इसके संग चला गया, ये वाला वन इस ईपीआई के संग चला गया, तो क्या हमें ये वाली ग्रुपिंग करने की जरूरत पड़ेगी? ये ग्रुपिंग करने की जरूरत नहीं है हमें।
तो ये जो, ये वाला जो पेयर होगा अगर हमने बना दिया गलती से, तो ये जो पेयर होगा ये रिडंडेंट प्राइम इम्प्लीकेंट होगा। इससे हमारा डिजाइन कॉस्ट बढ़ेगा, इससे और कोई फायदा नहीं होगा। हमें रिडंडेंट प्राइम इम्प्लीकेंट नहीं लेना है, ठीक है। ये हमारा है R P I. R P I समझ में आ गया आपको? ठीक है, क्वेश्चन करते हैं। अ, कौन कौन से हैं? जी, पहले हम कौन सा वेरिएबल है? थ्री वेरिएबल, तो हम लोग थ्री वेरिएबल बना लेते हैं। लेबलिंग करेंगे A B C zero one zero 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 one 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 zero, ठीक है। Zero one two three four five six seven, ठीक है। ये देखिए, ये वाला वन इसके संग ग्रुप हो गया, ठीक है, ये वाला वन इसके संग ग्रुप हो गया और ये वाला वन इसके संग ग्रुप हो गया। पर हम लोग ये वाला ये वाला वन भी कर सकते थे ना, और ये वाला ये वाला वन भी कर सकते थे। देखते हैं, ये वाला और ये वाला वन करके एक बार और बना लेते हैं। ये देखो, ये वाला और ये वाला वन करा और ये वाले वन कर दिए। अब बच्चे क्या ये, ये भी हो सकते हैं, ये तो कॉर्नर के हैं, ये भी हो सकते हैं। तो क्या हो गया, या तो हम ये वाला इम्प्लीकेंट ले लें या ये वाला ले लें। तो ये क्या हो गया, सिलेक्टिव हो गया। इसमें भी ये वाला ले लें या ये वाला ले लें, ये भी सिलेक्टिव हो गया। ये वाला ले लें या फिर ये वाला ले लें। तो इसमें तीनों ही एस पी आई हैं, इसमें एक भी ई पी आई नहीं है, एक भी ऐसा प्राइम इम्प्लीकेंट नहीं है जो दोनों में कॉमन हो, तीनों ही चेंज हो गए, है ना। तो इस वाले क्वेश्चन में क्या है, जो तीन इम्प्लीकेंट्स हैं वो तीनों ही एस पी आई हैं, ठीक है। तो तीनों ही रोटेट कर रहे हैं ना, इसको हमने इधर कर दिया, इसको ऊपर ले आए, इसको उधर कर दिया। तो ये जो होता है, ये वाले जो होते हैं जिसमें तीनों P, E P I होते हैं, इसको साइक्लिक पी आई कहते हैं, साइक्लिक प्राइम इम्प्लीकेंट। इस क्वेश्चन में जो तीनों प्राइम इम्प्लीकेंट्स हैं उनका एक अलग नाम है, क्या कहते हैं, साइक्लिक प्राइम इम्प्लीकेंट। ऐसा के मैप जिसमें सारे एस पी आई हों, एक भी ई पी आई ना हो, उसको, उसके प्राइम इम्प्लीकेंट्स को हम कहेंगे साइक्लिक प्राइम इम्प्लीकेंट, ठीक है। आगे देखते हैं, ये क्वेश्चन है, the function represented by map this, ये मैप के मैप दे रखा है, ठीक है। इसका हमें क्या निकालना है, एक्सप्रेशन, ठीक है। देखते हैं, अब हम, हम बच्चा क्या करेगा, ऐसे और ऐसे ग्रुप कर देगा, लेकिन जीरो जीरो और वन वन ये तो टू बिट चेंज हो गया, और टू बिट चेंज का हमें ग्रुपिंग करना ही नहीं है। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले एक्चुअल के मैप बनाएँगे। एक्चुअल के मैप में वन बिट का ही चेंज होता है, टू बिट का चेंज होता ही नहीं है। तो हम लोग ये गलती ना करें कि हम लोग ग्रुपिंग कर दें। Zero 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 one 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 zero, हम लोग ग्रुपिंग इसमें कर सकते हैं, इसमें नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि यहाँ पे वन वन इधर नहीं लिखा है, ये दोनों एडजेसेंट हैं, ये दोनों नहीं है, हम इसमें ऐसे ऐसे ग्रुपिंग नहीं कर सकते। ठीक है, अब हम लोग इसमें बना लेते हैं, जीरो जीरो वाले में है वन और इस वाले में है वन। अब ग्रुपिंग कर सकते हैं। अब बताइए, अब अगर पहले ऐसे से ग्रुपिंग कर लेते, आप क्वाड बना लेते, इसमें क्वाड बना सकते हैं क्या? नहीं बना सकते, गलत हो जाता ना वो। तो पहले के मैप बनाइए, के मैप में होगा, के मैप वही है जिसमें हर सेल एडजेसेंट है एक दूसरे के। ठीक है, ये के मैप में नहीं है क्योंकि ये दोनों एडजेसेंट नहीं है। के मैप में ही ग्रुपिंग करनी है हमको। इसकी ग्रुपिंग कैसे होगी? ये और ये। फंक्शन का नाम, एक्सप्रेशन क्या होगा? एक तो बी सी यूज हुआ है और एक बी बार और सी बार यूज हुआ है, मतलब बी एक्स नॉर सी। ठीक है, ये जो मैप था वो एक्स नॉर का था, लेकिन कितना घुमा के दे दिया हमको, देख रहे हैं आप लोग। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं, आगे कॉन्सेप्ट्स देखते हैं। बाकी इसके ऊपर क्वेश्चंस करेंगे हम लोग, टू वेरिएबल थ्री वेरिएबल सब पे करेंगे। एक बार ये वाला, ये डोंट केयर और खत्म हो जाए, फिर सबके क्वेश्चंस एक साथ करेंगे, वो हम लोग नेक्स्ट सेशन में लेंगे। ठीक है, डोंट केयर कंडीशन क्या है और ये क्यों जरूरत है? Don't care condition, when inputs are not defined that is invalid, then output is don't care. जब इनपुट डिफाइंड नहीं है, इनवैलिड है, तो कंडीशन डोंट केयर। मतलब जैसे एग्जाम्पल भी दे रखा है, आपके घर में फैन है, उसका रेगुलेटर जीरो वन टू थ्री फोर या फाइव वहां तक ही घूमता है ना, लेकिन फाइव को अगर हम डिजिटली लिखेंगे तो वन जीरो वन लिखते हैं। कितने वेरिएबल्स यूज हुए? थ्री। और थ्री वेरिएबल में कितने मिनटर्म्स होते हैं? एट, एट कॉम्बिनेशंस होते हैं। तो एक्चुअली जो हमें सर्किटिंग करनी पड़ेगी वो तो एट के हिसाब से करनी पड़ेगी ना। तो सिक्स सेवन एट का क्या करें हम लोग, हमें क्या पता। सिक्स सेवन एट पे हमें तो कोई देना ही नहीं है, तो हम उसको सिक्स सेवन और एट को, वो सिक्स और सेवन को, एट नहीं, एट हमारा फोर वेरिएबल में चला जाता है, सिक्स और सेवन को हम लोग क्या करेंगे, डोंट केयर में डाल देते हैं। ठीक है, यही होता है डोंट केयर, जिसका हमें इनपुट, हमें नहीं मालूम कि हमें इनपुट पे आउटपुट देना है कि नहीं, हम उसको डोंट केयर में डाल देते हैं। हमें फर्क नहीं पड़ता कि उस पर तुम चालू हो या ना हो, क्योंकि फैन में सिक्स और सेवन होता ही नहीं है, हम वो कभी यूज करेंगे ही नहीं। ठीक है, समझ में आ गया डोंट केयर। क्वेश्चन में अगर डी लिखा हो, ये होता है डोंट केयर, मतलब फाइव और सेवन पे हमें क्रॉस लगा देना है, हमें फर्क नहीं पड़ता। या फिर सिग्मा डी भी लिखा हो सकता है, ठीक है, ये भी लिखा हो सकता है, उस पर हमें क्रॉस लगा देना है। कैसे लगाना है? सेवन तक है, मतलब ये थ्री वेरिएबल है, इसका हम लोग के मैप बनाते हैं।
A B C zero one zero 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 one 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 zero, two zero one two three four five, five पे क्रॉस है, सिक्स पे वन है, सेवन पे क्रॉस है। ठीक है, हमने डोंट केयर लगा दिया। अब देखिए, अब प्रॉब्लम ये है कि हमें डोंट केयर ग्रुपिंग में लेना चाहिए कि नहीं, या फिर हमें खाली इनपुट से मतलब होना चाहिए। तो हम दोनों देख लेते हैं, एक बार ग्रुपिंग में लेके और एक बार ना लेके। डोंट केयर है, है ना, तो हमें क्या मतलब, कुछ भी आए, अगर वो ऑन भी हो जाए, अगर यहाँ पे वन भी आ जाए तो हमें क्या मतलब, अगर हम यहाँ पे जीरो दे दे तो हमें क्या मतलब, है ना। देखते हैं, अगर हम लोगों ने ग्रुपिंग कर दी, मतलब हमने डोंट केयर की जगह, इस वाले डोंट केयर की जगह हमने मान लिया यहाँ पे वन था, तो हमने ग्रुपिंग कर दी। अब इसका एक्सप्रेशन क्या हो गया, F is equals to A तो दोनों यूज हो गए, बी वन यूज हुआ, सी दोनों यूज हो गए। इसका एक्सप्रेशन क्या हुआ, ए बी सी में से बस सी से एक वायर लो और एफ पे दे दो। ठीक है, लेकिन अगर हमने इस वाले डोंट केयर की जगह जीरो मान लिया तो हमें ग्रुपिंग कैसे करनी पड़ती है, एक तो ऐसे और एक ऐसे, है ना। और इसका नाम क्या होता, पहले लेबलिंग करेंगे, zero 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 one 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 zero. इसका नाम क्या होगा, इसका ए बार और बी तो वन यूज हो रहा है, बी प्लस इसका नाम क्या होगा, बी सी बार। ठीक है, तो इसका कैसे बनाएँगे, इसका सर्किट बड़ा हो गया, ए का बार लेंगे, बी लेंगे, एंड करेंगे, बी लेंगे, सी का बार करेंगे, एंड करेंगे, फिर इन दोनों को और करेंगे। कहा हमारा एक वायर में, ओह दिख ही नहीं रहा, ये आपको बनाना तो आता है ना। देखो कहाँ इतने सारे सर्किट, इतने सारे गेट्स लगे हैं और कहाँ हमारा एक वायर में काम हो गया। तो अच्छा है ना कि डोंट केयर को हम अपनी तरह से ढाल लें। हमें वन की जरूरत थी, हमने डोंट केयर को वन बना लिया। हमें इसमें डोंट केयर की जरूरत नहीं थी, हमने इसको जीरो बना दिया। डोंट केयर मतलब हमें फर्क तो नहीं पड़ता ना, तो हम वन भी तो बना सकते हैं। हमने इसमें ग्रुपिंग कर दी है। ठीक है, तो डोंट केयर की हम ग्रुपिंग कर सकते हैं जहां पे हमें जरूरत पड़े। ठीक है, ये मैंने लिखा है, don't care can be use to reduce design cost but it is not necessary to use all don't care to minimise. ठीक है, डिजाइन कॉस्ट बहुत ज्यादा कम हो गया डोंट केयर यूज करने से, क्योंकि हम लोगों ने यहाँ पे वन मान लिया। ठीक है, अगर सिक्स इनपुट जाता फैन से तो वो चालू रहता, हम कभी सिक्स इनपुट देंगे ही नहीं, हमें मतलब क्या है कि सिक्स इनपुट जाए या ना जाए, है ना। लेकिन जरूरी नहीं कि सारे डोंट केयर यूज करने हैं। हमने यहाँ पे जीरो माना, यहाँ पे वन माना और ग्रुपिंग कर दी। ठीक है, देखते हैं। अब मुझे बताइए, मैं आपको एक कंडीशन दे रही हूँ, अब बताइए, यहाँ, यहाँ पे आप ग्रुपिंग करोगे, यहाँ पे वन वन की ग्रुपिंग हो गई है ना। अगर हम एक्स को वन मानते तो ये ग्रुपिंग होती, आप ये ग्रुपिंग करना चाहोगे? नहीं, क्योंकि एक्सप्रेशन बढ़ जाएगा ना इससे, एक तो इसी का, एक एक्सप्रेशन इसका हो गया, एक इसका हो गया, पर हमारा मिनिमाइज एक्सप्रेशन खाली इसको लेने से रहेगा, तो हम खाली इसी का ग्रुपिंग करेंगे, इसका ग्रुपिंग हम नहीं करेंगे, इसको हम जीरो लेट कर लेंगे। ठीक है, तो इसमें हम लोग ये बताना चाह रहे हैं कि डोंट केयर जरूरी नहीं कि हमें ग्रुपिंग करनी ही है, क्योंकि डोंट केयर मतलब वन नहीं है, डोंट केयर जीरो भी हो सकता है। हमने यहाँ पे जीरो लेट कर लिया है, हम लोगों ने ग्रुपिंग नहीं की। अगर ये डोंट केयर सपोज ऐसे होता, अगर ये डोंट केयर यहाँ पे होता वन वन और डोंट केयर यहाँ पे होता, तो हम इन डोंट केयर की जगह वन मान के इनको ग्रुपिंग कर देते, क्योंकि ये तो क्या हो जाता ए बार, ये तो बहुत छोटा हो जाता है ना। डोंट केयर ऊपर होता तो हम ग्रुपिंग करने के लिए यूज कर लेते और नाम दे देते ए बार, लेकिन डोंट केयर नीचे हमें इसकी जरूरत नहीं थी, तो हमने इनको जीरो माना और ग्रुपिंग पेयर में की है, हमने क्वाड में नहीं की है। ठीक है, आगे देखते हैं। एक क्वेश्चन है जिसमें डोंट केयर भी यूज हो रहा है और वेरिएबल एंटर्ड के मैप भी यूज हो रहा है, हमें एक्सप्रेशन निकालना है। ठीक है, थ्री वेरिएबल का है, लेबलिंग करेंगे zero one zero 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 one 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 zero. जब बी और सी जीरो जीरो होंगे तो ए लिखेंगे, मतलब जीरो और वन। जब बी और सी जीरो वन होंगे ये वाला तो जीरो लिखेंगे। जब बी सी वन जीरो होंगे तो ए बार लिखेंगे, और जब बी सी वन वन होंगे तो डोंट केयर लिखेंगे। ठीक है, अब हम, हमें ग्रुपिंग करनी है, हमें मतलब नहीं है डोंट केयर वन है या जीरो है। अगर ग्रुपिंग क-, डोंट केयर की ग्रुपिंग करके बड़ा ग्रुप बन रहा है तो यूज कर लेंगे, नहीं तो नहीं यूज करेंगे। ये वाला जो वन है, इधर साइड जीरो है, इधर साइड जीरो है, पर इधर साइड डोंट केयर है, हम इसको ग्रुपिंग में यूज कर सकते हैं, हमने कर लिया। ये वाला वन है, इसके तो चारों दो तीनों साइड जीरो ही है, तो इसको तो सिंगल रखना ही है, तो मतलब हमें इस वाले डोंट केयर की जरूरत पड़ गई, हमने इसको वन बना लिया। अब इसका नाम क्या हो जाएगा, एक्सप्रेशन क्या हो जाएगा, इस वाले का है A B bar C bar plus इस वाले का क्या है ए बार बी। ठीक है, इसका ये हो गया। ये क्वेश्चन था जिसमें वेरिएबल एंटर्ड के मैप भी था, डोंट केयर भी था। डोंट केयर आपको समझ में आ गया ना? ठीक है, एक लास्ट हम लोग कर रहे हैं, इसके बाद ये वीडियो एंड करेंगे, इसके बाद क्वेश्चंस करेंगे। ठीक है, K map for POS form. POS form क्या होता है? एसओपी फॉर्म में क्या होता है? वन का ध्यान रखते हैं, वन की ग्रुपिंग करते हैं, जैसे यहाँ पे की है। पीओएस फॉर्म में क्या होता है? जीरो की ग्रुपिंग करते हैं, अगर हमें पीओएस फॉर्म लेना है तो। ठीक है, जैसे मान लेते हैं हमारे पास ये क्वेश्चन है one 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 zero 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 zero. ठीक है, अगर हमें इससे एसओपी निकालना होता, एसओपी निकालने के लिए हम वन की ग्रुपिंग करते हैं, कैसे? ऐसे। ठीक है, क्या होता है इसका फंक्शन का एक्सप्रेशन क्या होता? A bar B bar plus A B. और कैनोनिकल एसओपी फॉर्म में क्या लिखते, कौन कौन से यूज हुए हैं? Zero one two three four five six seven, six और सेवन। ठीक है, और सॉरी इधर वन है, one zero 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 one one. अगर हम पीओएस फॉर्म चाहिए इसके मैप से तो हम जीरो की करेंगे, जीरो की ग्रुपिंग करेंगे ऐसे। ठीक है, तो फंक्शन क्या होगा? पीओएस फॉर्म में जाएगा। जीरो जीरो की ग्रुपिंग करी है हम लोगों ने, A bar plus B A plus B bar. ठीक है, और इसको कैनोनिकल पीओएस फॉर्म में क्या लिखेंगे? पाई एम, क्या क्या यूज हुए हैं? Zero one two three four five. ठीक है, समझ में आ गया? अगर पीओएस फॉर्म में एक्सप्रेशन चाहिए तो के मैप की कैसे ग्रुपिंग करेंगे? जीरो के थ्रू। अगर एसओपी फॉर्म चाहिए तो के मैप की कैसे ग्रुपिंग करेंगे? वन के थ्रू। ठीक है, नेक्स्ट सेशन में हम लोग क्वेश्चंस करेंगे बहुत सारे। Be tuned. Thank you.